गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ग्लास सेकेंड हिंदी देखिए आपको सहटेडिय को लेसन नमबर एट प्राता काल का कोश्चन एंसर इसके बार सब्सदुद ब्याक्रण दोर्द में ये जो वाक प्रियोग है नेचे लिया सब्सदों के वाक की बनाई है यह हम आपको लिक्वा दिये थे, अब आगे है question number two, जो कि दिया क्या है, lesson eight का, चक्तरे, प्रादा का, पेस नंबर है, 34, पेस नंबर है, 34, देखे, इसमें question number two है, पार्ट के अंचा वाक्यों को सही कीजिए, को है, सौ दवाओं के सवेरे की बराबर है, फुली हवा, यह देखे, इसमें जो वाकी दिये गए है, वो, क्रम इनका चेंच कर दिया गया है, बदद दिया गया है, इसको हमें क्या करना है, क्रम से लिखना है, तो दूसरा question है, पार्ट के अंचा, वाक्यों को सही कीजिए, को है, सौ दवाओं के, दवाओं के, सवेरे की बराबर है, खुली हाओं के, देखे, इसका जो प्रम में को चेंच कर दिया गया है, अब हो क्रम से आना है, अब रिखी इसको सही करना है, इसका उत्तर क्या होगा, सवेरे की, सवेरे की, खुली हाओं सवेरे की, खुली हाओं सव दवाओं के, सव दवाओं के, पराबर है, पराबर है, यह हो गया, सही करना है, अब ख़ा है, आखों की, आखों की, बढ़ती है, बढ़ती है, खुली हाओं, खुली हाओं में रोसनी, भुमने से, से, आपने की इसको, इसका प्राइच सरी करना है, तो क्या लिखें के, की, खुली हाओं, इसको के क्या होगा, सही करने इसका उतर होगा, खुली हाओं, हाओं में घुमने से, खुली हाओं में घुमने से, आखों की, आखों की, खुली हाओं में घुमने से, आखों की रोसनी, आखों की रोसनी, आखों की रोसनी, बर ठीक है, रोसनी करते, यह होगे हो, आखों की परोले लिखनी होंगे, गॉल्वाला, को भी निदी होंगे, इसको इरे इसका देना साले, गॉले मीठी आवाजे, मीठी आवाजे, पच्छियों ही, पच्छियों ही, अच्छियों ही, अच्छियों ही, अच्छियों ही, लग रएदी खानों को, कानो को अब देखिए इसको से उत्रम एडिकेंगे जो कैसे डिकेंगे बच्छियों की मीठी आवाजे कानों को अच्छी अच्छी लग रही थी इसको लिदी जीए अब घर है जब हम जब हम फेपड़े फेपड़े लेते हैं तो गहरी सास गहरी सास ताक्मत पर ताक्मत पर पर बते ने परन के हैं इसका इसका क्या हुगा जब हम गहरी जब हम गहरी हैं हैं तो तो फेपड़े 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 साक्मत पर बनते हैं देख़ए जब हम गहरी सास लेते हैं तो फेपड़े साक्मत पर बनते हैं इसको आप राइट कर लीजिए आप राइट कर लीजिए आप राइट कर लीजिए आप आजे किसे जाएटे अप राइट कर लीजिए आप राइट कर लीजिए विलों साद लीजिए विलों साद लीजिए आप राइट कर लीजिए सावे जाँ दूख ताप राइट कर लीजिए साम दी ते लीजिए तेज, मजबूत, खुली देखिए सबी इन कर लों क्या होता है साम, गांगा, सहे, धूख, छाम, ताकत पर कर जो सांती ओ सांती तेज, धीरे फिर मजबूत, कमजोर, खुली बन, यह रहाँ विलों साद, इसको अप राइट कर लीजिए साम, गांग, सहे, धूख, छाम, ताकत पर कमजोर, सांती ओ सांती तेज, धीरे मजबूत, कमजोर, खुली बन, की ताकत पर मजबूत, एक ही हवा, कमजोर, कमजोर इसके बाद है, रचनात्मक कारे में है, फुली हवा में गहरी सास लेने का अभ्यास केजिए, यानि जो सबेरे की हवा होती है, उसमें आप गहरी सास, यानि अंदर सास को भरिये, इसके बाद ये दिरे उसको छोड़िए, तो इसका अभ्यास करेंगे इसके बाद है, अपनी सरीर को स्वस्त रखने के लिए, तुम कौन सा वयाम करते हो, इस विषय पर पांच वाक लिपकर अच्छा में सुनाइए, तो आप जो भी सुबह सुबह योगा करते हैं, वयाम करते हैं स्वस्त रहने के लिए, आप उसको बताएंगे कौन सा योगा है, और उसके विषय में क्या लाद है आप पांच इस पर दिखियेगा, और जब क्लास चलने लगेगा तो आईएगा, तो क्लास में बताएंगे, ये लेशन जो एक लेशन था, प्राता का, ये लेशन आज कम्प्रीट कुआ, अब अगरे वीडियो में एक नया चेटर, भा भारत देश भाहान, ये पोया है, इसको आप अच्छे से लान करने के बहुत जादे लाइन करनी है, सिक्स लाइन का पोया है, इसको आप लाइन करने के हम इसका अर्थ होताएंगे, तब तक के लिए गुडबाई स्टुडेंट